Hello all my dear students, I hope you all are doing good. मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और आप अपने CA FINAL की प्रिपरेशन पूरे जोरों और शोरों से कर रहे होंगे for your new course exams of May 24 and November 24। देखो, आज का ये वीडियो जो है बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो है, एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देने के लिए जो भी अपना एग्जाम मई 24 और नवंबर 24 में दे रहा है और स्पेशली जो डायरेक्ट टैक्स के बारे में कुछ सवाल है उनके दिमाग में। देखो, पूरे देश में हर एक स्टूडेंट के दिमाग में यही सवाल आते रहता है कि सर हम DT के लिए हम कौन सा बैच लें, हम regular batch लें या Fast Track batch लें, और regular batch में क्या आप कराते हो, Fast Track batch में क्या कराते हो, regular batch में आप क्या एक्स्ट्रा कराते हो, Fast Track batch में क्या कम कराते हो, हमें कौन सा बैच लेना चाहिए, कितना ड्यूरेशन है, so on and so forth. तो आज ये सारा डाउट मैं आप लोगों के दिमाग से क्लियर करने वाला हूं right now in front of you all, ठीक है, ताकि आप अपना डिसीजन बिना कोई झिझक के ले सको, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको दोनों के बीच का डिफरेंस बताना शुरू करता हूं, फिर मैं आपके एंड में आपको मैं रिकमेंडेशन भी दूंगा कि आपको कौन सा बैच लेना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले regular batch Fast Track batch में कवरेज क्या होगी सर? सर कवरेज, कवरेज दोनों बैच में 100% होगी। ऐसा नहीं है कि हम Fast Track batch पढ़ा रहे हैं तो हम दो तीन छोटे टॉपिक्स छोड़ देंगे या जो लेस इंपॉर्टेंट सेक्शन है वो छोड़ देंगे। से फॉर एग्जाम्पल अगर Fast Track batch करा रहे हो तो सेट ऑफ नहीं कराया या चैप्टर 6 से का डेटा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कवरेज दोनों में 100% होगी, एक भी प्रोविजन दोनों में नहीं छूटा जाएगा। दोनों में कवरेज, हर एक प्रोविजन, हर एक केस लॉ, सारे के सारे सर्कुलर्स, नोटिफिकेशन जो भी आपके एग्जाम के लिए वो सब कुछ हम आपको क्लास में कराने वाले, ठीक है। ये पहली चीज। दूसरी चीज सर, किताबें कितनी मिलेगी हमको? देखो यहां पर आके फर्क शुरू हो जाएगा। Regular batch में आपको 6 किताबें मिलेगी, जिसमें 3 बुक जो है वो डिटेल बुक है, it's a kind of ICAI material. Detail book में क्या होगा पता है? डिटेल बुक में आपका बेयर एक्ट होगा। बेयर एक्ट मतलब जो आपका इनकम टैक्स लॉ है, ओरिजिनल इनकम टैक्स एक्ट 1961 है, वो होगा। तो डिटेल बुक से हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कुछ डिफिकल्ट टॉपिक्स है जैसे असेसमेंट प्रोसीजर या आप बोलो, आप बोलो ट्रांसफर प्राइसिंग या नॉन रेसिडेंट, ये कुछ बड़े बड़े टॉपिक है CA FINAL में, या business and profession, capital gains, ये सारे टॉपिक्स हम डिटेल बुक से पढ़ाते हैं पहले, और फिर बाद में हम अपनी कलर बुक से जाकर उसको क्या करते हैं, कंपाइल कर देते हैं। तो डिटेल बुक में हम आपको इंटरप्रिटेशन सिखाते हैं, डिटेल बुक में हम आपको ये सिखाते हैं कि ICAI का मटेरियल कैसा डिजाइंड है, कितना डिटेल में लिखा हुआ है उनके मटेरियल, क्योंकि उनका मटेरियल दो-दो हजार पेज का होता है। तो जब स्टूडेंट हमारी किताब देखता है उसके बाद उनका मटेरियल देखता है तो डर जाता है कि आपकी किताब तो सर 500 पेज में आपने पूरा इनकम टैक्स कंपाइल कर दिया, इंस्टीट्यूट ने तो 2500 पेज डाल के रखा है। तो इसलिए हम उनको डिटेल बुक देते हैं और उसमें से पढ़ाते भी हैं और बताते भी हैं कि जो भी आप डिटेल बुक में से पढ़ रहे हो वो आप अल्टीमेटली कलर बुक में से रिवाइज करने वाले हो। एग्जाम के दिन आपके पास कलर बुक पकड़ने का ही टाइम होगा, डिटेल बुक पकड़ने का टाइम नहीं होगा। तो डिटेल बुक में आपको बहुत सारे सर्कुलर्स डिटेल में मिलेंगे, बहुत सारे प्रोविजंस डिटेल में मिलेंगे, एक एक कानून बहुत डिटेल में लिखा होगा, बेयर एक्ट में लिखा होगा। जैसे मिसाल के तौर पर अगर मैं आपको यहां पर बताना चाहूं तो यहां पर से मैं आपको अगर कोई चैप्टर बता दूं, ये मेरा डिटेल बुक है, ठीक है। <clears throat> ये डिटेल बुक के अंदर मैं अगर आपको कुछ दिखाऊं, से फॉर एग्जांपल ये आपका कोई डेप्रीसिएशन का चैप्टर है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखो डेप्रीसिएशन के ऊपर पूरा का पूरा से एक कोई भी एक मुद्दा उठा लेता हूं, से एडिशनल डेप्रीसिएशन, ठीक है, आपने सुना होगा अपने सीए इंटर में। तो एडिशनल डेप्रीसिएशन का देखो यहाँ पर आपको डिटेल में डिस्कशन दिखेगा कि अगर आप मशीनरी खरीदोगे, ये खरीद करोगे, ये करोगे, वो करोगे, मैन्युफैक्चरिंग करोगे, प्रोडक्शन करोगे, तो 20% डिटेल में है। ये एग्जैक्टली बैरक जैसा है और ऐसा ही आपका ICAI मटेरियल भी है। तो ICAI मटेरियल भी ऐसा ही है, आपको भी ऐसा ही बैरक की तरह दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर इसलिए आपको थोड़ा सा एक फील देने के लिए कि एग्जैक्टली इनकम टैक्स लॉ कैसा दिखता है, आपको ये फील देने के लिए कि इनकम टैक्स लॉ के अंदर बैरक कैसा दिखता है, आपको ये फील देने के लिए कि इंस्टीट्यूट का मटेरियल कैसा दिखता है, ये बहुत जरूरी है एज अ टीचर मुझे ये बताना कि आपको इंस्टीट्यूट के मटेरियल के अंदर चीजें किस तरीके से लिखी गई है। इसलिए आपको क्या होगा, आपको एक प्रोविजन के ऊपर बहुत ज्यादा समय बिताने का टाइम मिल जाएगा। यहाँ पर आप हर एक प्रोविजन पे ज्यादा समय बिताओगे तो ज्यादा समय बिताओगे तो ऑब्वियसली ज्यादा अच्छे से समझोगे, बस और कुछ नहीं। कलर बुक के अंदर और एक Fast Track batch के अंदर, जिसको हमने Exam Oriented Batch से भी बुला सकते हो आप, उसमें आपको डायरेक्टली कलर बुक मिलेगी, 100% कवरेज है उसके अंदर, 100% कवरेज है। लेकिन उधर हम लोग डायरेक्टली सिंप्लीफाइड वर्जन में चले जाएंगे, हम लोग बैरक पढ़ के उसको एनालिसिस करने के चक्कर में नहीं पड़ेंगे, डायरेक्टली हम लोग सिंप्लीफाइड वर्जन से उसमें आपको पढ़ा देंगे, ठीक है। साथ में दोनों के दोनों कोर्स में आपको क्वेश्चन बैंक मिल जाएगी, क्वेश्चन बैंक जिसमें लगभग 450 से ज्यादा क्वेश्चंस कवर्ड है, 450 से ज्यादा क्वेश्चंस कवर्ड है, जिसमें ICAI के सारे के सारे क्वेश्चंस कवर्ड है, जिसमें पास्ट आरटीपीस कवर्ड है 6 अटेम्प्ट की, 6 अटेम्प्ट के पास्ट मॉक टेस्ट कवर्ड है, 5 अटेम्प्ट के पास्ट पेपर्स कवर्ड है, और लेटेस्ट अमेंडमेंट के ऊपर मेरे बनाए हुए कुछ क्वेश्चंस हैं और पिछले साल के भी अमेंडमेंट के ऊपर बनाए हुए क्वेश्चंस हैं, और सारी की सारी क्वेश्चन बैंक स्टार मार्क्स से कैटेगराइज्ड है। मतलब कौन सा क्वेश्चन कितने स्टार का है वो सब कुछ आप में किताब में लिखा हुआ है। जैसे मिसाल के तौर पर अगर मैं आपको यहां दिखा दूं तो ये क्वेश्चन बैंक है हमारा, यहाँ देख सकते हो ये क्वेश्चन 3 स्टार है, ये देख सकते हो ये क्वेश्चन 4 स्टार है, ये क्वेश्चन कौन सा है, ये क्वेश्चन आपका 5 स्टार है। उससे क्या हो जाएगा, एक स्टूडेंट को क्वेश्चन सिलेक्ट करने में आसानी हो जाएगी on the day of exam. Exam के दिन वो क्वेश्चन आसानी से सिलेक्ट कर लेगा कि उसको कौन सा क्वेश्चन करना है, कौन सा क्वेश्चन नहीं करना है। नेक्स्ट, तो बस यही बोलना चाह रहा हूं। अल्टीमेट कंक्लूजन क्या है, यहां पर बहुत डिटेल में जाएंगे हम, सब्जेक्ट के अंदर डीप घुस जाएंगे और यहां पर हम लोग सिर्फ एग्जाम रिलेटेड बात करेंगे, एकदम सिंप्लीफाइड वर्जन में बात करेंगे, डायरेक्ट प्रोविजन का एनालिसिस करेंगे, पहले बैरक पढ़ के फिर एनालिसिस करने का क्वेश्चन यहां पर नहीं उठेगा, ठीक है। दोनों का ड्यूरेशन क्या है, जो regular batch है वो 220 से 225 घंटे के बीच में खत्म हो जाएगा और जो Fast Track batch है आपका Exam Oriented Batch है वो 120 से लेकर 125 घंटे का समय उसमें लग जाएगा, ठीक है। अब दोनों में प्रैक्टिकल क्वेश्चंस कराए जाएंगे कि नहीं कराए जाएंगे, ये सबसे बड़ा सवाल होता है और ये सबसे इंपॉर्टेंट सवाल होता है।
जब भी कोई आप क्लास सेलेक्ट करोगे तो सबसे पहली चीज आपके दिमाग में ये होना चाहिए कि टीचर क्वेश्चंस कितने सॉल्व कराता है। अगर टीचर सफिशिएंट क्वेश्चन नहीं सॉल्व कराता है तो वो क्लास का कोई मतलब नहीं बनता है। आप 100 घंटा पढ़ लो, 150 घंटा पढ़ लो, 250 घंटा पढ़ लो, 500 घंटा पढ़ लो, 1000 घंटे पढ़ लो, कोई मतलब नहीं बनेगा प्रोविजन सिर्फ रटने से। अगर प्रोविजन का एप्लीकेशन नहीं सीखोगे और ये नहीं सीखोगे कि क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाता है, इंस्टीट्यूट कैसे क्वेश्चन पूछती है और उसको आपको कैसे टैकल करना है, जब तक आप क्वेश्चन नहीं करोगे आपका दिमाग नहीं खुलेगा। देयरफॉर सॉल्विंग मैक्सिमम क्वेश्चन ये हमारा हमेशा से प्रायोरिटी रहा है। आप हमारे स्टूडेंट से पूछ लेना, हम मैक्सिमम क्वेश्चंस कराते हैं दोनों बैच के अंदर। Regular बैच के अंदर हम लोग 350 से ज्यादा प्रैक्टिकल क्वेश्चंस क्लास के अंदर करवाने वाले हैं और Fast Track बैच में भी आप बिलीव नहीं करोगे, बहुत सारे स्टूडेंट्स तो शॉक हो गए थे लास्ट अटेम्प्ट के हमारा Fast Track बैच करने के बाद कि सर आपने 120 125 घंटे में इतना सब कुछ कवरेज करने के बावजूद इतने 250-300 क्वेश्चंस हमको करा कैसे दिए सर। वो बस वो टाइम मैनेजमेंट की बात होती है बेटा, टाइम मैनेजमेंट का काम अगर ढंग से करोगे तो कम से कम समय में मैक्सिमम चीजें हो सकती है। तो Fast Track बैच में भी हमारे ज्यादा कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। लगभग जो Regular बैच में कवर होंगे उसमें से जो लेस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हम नहीं करवाएँगे, बाकी सारे क्वेश्चंस आपको Fast Track बैच में भी कराए जाएँगे। यहां तक के लास्ट बहुत सारे अटेम्प्ट के आरटीपीज, मॉक टेस्ट और एग्जाम पेपर्स भी क्लास में ही सॉल्व करवाता हूं मैं, एग्जाम के बैच होने के बाद नहीं, क्लास में ही हम लोग Regular बैच में पिछले 6 अटेम्प्ट के आरटीपीज, मॉक टेस्ट, एमटीपीज, एग्जाम पेपर ये सब कुछ करेंगे। और Fast Track बैच में भी लगभग चार, चार बोल रहा हूं मैं, मैं बोलता कम हूं, कराता ज्यादा हूं। मैं यहाँ 350 बोल रहा हूं ना तो मैं 425 ही कराऊंगा, मैं 250 बोल रहा हूं ना तो पौने तीन सौ, तीन सौ ही कराऊंगा। मैं बोलता कम हूं, कराऊंगा ज्यादा, क्योंकि ज्यादा बोल के कम कराने में मजा नहीं है, कम बोलकर ज्यादा कराने में ज्यादा मजा है, ठीक है। तो यहां पर भी मैं 4 अटेम्प्ट बोल रहा हूं, मुझे अगर समय मिले तो मैं पांच के पांच के छह के छह अटेम्प्ट का आरटीपी, मॉक टेस्ट और एग्जाम पेपर सब कुछ करा दूंगा, ठीक है। क्या हमारे बैच में टेस्ट कंडक्ट होंगे? क्योंकि राइटिंग प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। यस, Regular टेस्ट होगा, जैसे ही एक टॉपिक खत्म होगा उसके बाद एक टेस्ट होगा। तो टोटल मैं आपसे 4 टेस्ट लेने वाला हूं Regular बैच और Fast Track बैच के अंदर भी। प्लस ये बैचेस कब से अवेलेबल है सर? तो हमारा जो Regular बैच है वो तो राइट now अवेलेबल है, वो रिकॉर्डिंग चल रही है, लेकिन Fast Track बैच की हमारी रिकॉर्डिंग अभी शुरू हुई है, जस्ट हमने अभी तक शुरू नहीं किया है। तो हम पहले वो रिकॉर्डिंग को पहले कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद आपको डिस्पैच करना शुरू करेंगे। तो Fast Track बैच हमारा 7 नवंबर से डिस्पैच होना शुरू हो जाएगा, आपको मिलना शुरू हो जाएगा। और Regular बैच जो है वो हमारा अभी भी अवेलेबल है, आप ले सकते हो, ठीक है। तो दोनों के अंदर मोटे-मोटे तौर पे मैंने आपको बता दिया क्या डिफरेंस है। यहां पर हम लोग डिटेल बुक से पढ़ाते हैं, ICAI मटेरियल से पढ़ाते हैं, बोल सकते हो आप, ICAI मटेरियल का कवरेज है। यहां पर हम लोग एक कॉम्पैक्ट बुक से पढ़ाएँगे, एक कंसाइज बुक से पढ़ाएँगे, एक, एक कंपेंडियम से पढ़ाएँगे जो कंसाइज है, ठीक है। उसके बाद ड्यूरेशन में फर्क है दोनों के, ठीक है। उसके बाद प्रैक्टिकल क्वेश्चंस के कवरेज में थो-, थोड़ा बहुत फर्क होगा और ड्रास्टिक डिफरेंस नहीं करूंगा मैं। प्लस दोनों के अंदर सिमिलैरिटी क्या है, दोनों में आपको टेस्ट मिलेगा और दोनों के दोनों के अंदर आपको कलर बुक मिलेगी, क्वेश्चन बैंक मिलेगा, 100% कवरेज मिलेगा दोनों में, दोनों में क्वेश्चन बैंक मिलने वाला है, दोनों में सफिशिएंट क्वेश्चंस कवर किए जाएँगे, दोनों में पास्ट आरटीपीस एमटीपीस भी कवर किए जाएँगे, ठीक है। अब आपको कौन सा बैच लेना चाहिए, देखो एज ए टीचर आप मुझ पे अगर भरोसा करते हो तो अगर आपके पास सफिशिएंट टाइम है तो you should always go for regular batch, always regular batch. Sufficient time है तो हमेशा regular batch के लिए जाइए। सफिशिएंट टाइम मतलब अभी तो होना ही चाहिए सफिशिएंट टाइम यार, छह के पेपर हो गए, आठ के बदले छह हो गए ना, अब तो सफिशिएंट टाइम होना चाहिए। देखो जिंदगी में एक बार CA FINAL exam देने का संकल्प करना चाहिए इंसान को, ऐसा नहीं कि बार बार देते रहना है, एक बार जीवन में देना है, अच्छे से देना है, तो अच्छे से देना है तो अच्छे से पढ़ना भी है। और अच्छे से कब पढ़ा जाएगा? जब हर एक प्रोविजन पे आप समय बिताओगे। आप हमारे क्लास के स्टूडेंट से पूछो, हम लोग एक एक प्रोविजन पे कितना समय बिताते हैं regular batch में। हम लोग डीप में जाते हैं, पूरा प्रोविजन अंदर घुसते, ताकि एग्जाम में अगर डिफिकल्ट से डिफिकल्ट पेपर भी आ जाए ना तो हमारा स्टूडेंट आसानी से क्लियर कर सके। बस यही हमारा ऑब्जेक्टिव है कि डिफिकल्ट से डिफिकल्ट पेपर भी आ जाए ना तो हमारा स्टूडेंट हमेशा क्या कर सके, उसके लिए वो डिफिकल्ट पेपर भी आसान हो, वो उसको एग्जेम्पशन स्कोर करने में दिक्कत नहीं हो। तो समय है तो आपको क्या करना चाहिए, regular batch के लिए जाना चाहिए। और अभी तो काफी समय है आपके पास। हाँ, अगर आपके पास समय नहीं है, ठीक है, अगर आप एग्जाम के लास्ट चार महीने पाँच महीने में खड़े हो, इसलिए ये बैच भी मैं जल्दी नहीं रिलीज करता हूं, मैं चाहूँ तो अब भी रिलीज कर दूँ, इससे आपका ही नुकसान होगा, मेरा नहीं होगा। मैं तो अब भी रिलीज कर दूँगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे रिकॉर्ड ही तो करना है, कौन सी बहुत बड़ी बात है। लेकिन मैं अगर इसको अभी रिलीज करूँगा, इसका मिसयूज करोगे आप लोग, आप लोग अभी से ये बैच के पीछे पड़ जाओगे और जल्दी जल्दी खत्म करने के चक्कर में कॉम्प्रोमाइज हो जाता है, थोड़ा बहुत तो होता ही है बेटा, क्योंकि अगर किसी को कोई चीज जल्दी समझ नहीं आती है, थोड़ा समय लगता है, हर किसी का माइंड फास्ट नहीं होता है, हर कोई एक बार बोलने पे समझ नहीं आ पाता है। तो अगर जिसको थोड़ा सा भी समय लगता है कोई चीज को समझने में, ठीक है, तो मैं उनको तो रेकमेंड करूँगा कि आप regular batch ही लो। जिसके पास समय है वो regular batch लेगा, जिसको थोड़ा समझने में टाइम लगता है, एक बार बोलने पे टीचर के समझ नहीं पाता है, थोड़ा टाइम चाहिए उसको प्रोविजन को समझने में, कोई भी चीज समझाएगा टीचर तो उसको खुद का अपना टाइम चाहिए, तो वो regular batch लो, क्योंकि वहाँ पर अपने पास समय है प्रोविजन पे बात करने की। अगर कोई प्रोविजन पे मैं यहाँ पर दो घंटे बात करता हूँ तो मेरी मजबूरी है कि मैं यहाँ पर उस पर सवा घंटा ही बात कर पाऊँगा या डेढ़ घंटा ही बात कर पाऊँगा, मैं पूरा दो घंटा नहीं, क्योंकि मेरे को टाइम को कंसाइज करना है। उस हिसाब से आप अपना डिसीजन लीजिए। देखा जाए तो बैच में कवरेज दोनों, दोनों के अंदर पूरी है, ठीक है, कवरेज में कोई कमी नहीं है, क्वेश्चंस भी सफिशिएंट प्रैक्टिस होंगे, लेकिन यहाँ पर आपको एक कंफर्ट जोन आ जाएगा, बस आप सफिशिएंट समय दोगे तो आपके लिए अच्छा है, या तो ये बैच लेकर फिर आपको थोड़ा ज्यादा सेल्फ स्टडी करना पड़ेगा। दोनों में से जो भी है वो अपना डिसीजन लो। मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन, पहला रिकमेंडेशन क्या है कि आप कर लो regular batch, अभी तो है समय, आप आराम से करो। एग्जाम के लास्ट चार पाँच महीने में हो और आपको दो तीन सब्जेक्ट खत्म करना है, तब तो regular batch पॉसिबल ही नहीं है, तब आप Fast Track batch के लिए चले जाना, ठीक है। तो वो उस हिसाब से डिसीजन आप ले सकते हो। तो that's it from my side, I hope I have cleared all your doubts. इसके अलावा और भी कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में डालिए, मैं आपके डाउट्स को एड्रेस करने की जरूर कोशिश करूँगा, ठीक है। Take care all of you, ध्यान रखो सब लोग अपना, बाय।